Hello everyone, welcome back to Deorari Pathshala. So guys, today topic of discussion is CSIR NET previous year questions of apoptosis slash program cell death। ठीक है, तो जैसे कि आप लोग सभी लोगों को पता है कि मैंने जो है आपको apoptosis इन डिटेल में पढ़ाया है, जो कि टारगेट करेगा आपका CSIR NET exam। ठीक है, और ये इसका पार्ट 6 है। अगर कोई स्टूडेंट नया है जो पहली बार इस वीडियो पे आया है, पहली बार इस चैनल पे आया है, तो मैं उन्हें बता दूं कि मैंने ऑलरेडी डिटेल में apoptosis पढ़ा चुकी हूं और 5 पार्ट्स में मैंने पढ़ाया है। आज ये 6 पार्ट है, तो आज मैं उसके previous year question solve करा रही हूँ। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप लोगों ने ऑल the parts जो हैं वो देख लिए हों, जितने पार्ट मैंने पढ़ाए हो तब आप इस पार्ट पे स्विच किए होंगे। तो इसमें जो है मैं क्वेश्चन आंसर को डिटेल में डिस्कस करूँगी। ठीक है, तो क्वेश्चन आंसर आपको तभी समझ में आएंगे जब आपने थ्योरी पोर्शन पढ़ा होगा। ठीक है, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप थ्योरी पोर्शन पहले पढ़ लो। यहाँ पर मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्लेलिस्ट भी दे दूँगी आपको apoptosis की, अगर आपको फाइंड करने में दिक्कत आएगी तो। ठीक है, ओके गाइस, और ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो भी स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहे हैं CSIR NET, GATE, ICMR, DBT JRF के लिए, साथ ही साथ MSc और BSc students के लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट होगा। सो वीडियो पे चलने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। So let's proceed. Okay, तो ये सबसे पहला क्वेश्चन है, ये पूछा गया है CSIR NET 2020 June shift 2 में। ठीक है, इवनिंग शिफ्ट में जो है ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इजी है, जिस हिसाब से हमने पढ़ा है उस हिसाब से तो क्वेश्चन काफ़ी इजी है। तो चलो पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या है। इन सी एलिगेन, और गाइज क्वेश्चन को मतलब मैं तो सॉल्यूशन करवाऊंगी इस वीडियो में, लेकिन आपको जो है वीडियो पॉज करके पहले खुद सॉल्व करने की कोशिश करना है क्वेश्चन को। ठीक है, then मेरा सोल्यूशन देखना। Okay, so in C elegans the activation of SET3 SET4 proteins are essential for the apoptotic pathway. जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, हम लोगों ने पढ़ा है SET3 SET4 का एक्टिवेट होना बहुत ज़रूरी है ताकि apoptosis का पाथवे चल पड़ेगा। ठीक है, in addition gain of function mutation in the SET9, अगर SET9 में गेन ऑफ फंक्शन म्यूटेशन आ गया, गेन ऑफ फंक्शन म्यूटेशन का मतलब ये ओवर एक्सप्रेस होने लग गया, so cause it protein to made in cell that would normally die। ठीक है, तो ये क्या करेगा, उन सेल्स जो सेल्स जिनको नॉर्मली मरना था उनको भी ये क्या करेगा, सर्वाइवल करेगा। इन सेल्स का भी ये क्या कराएगा, सर्वाइवल, क्योंकि आपको पता है SET9 क्या है, एंटी अपोप्टोटिक जीन है। एंटी अपोप्टोटिक का मतलब apoptosis के अगेंस्ट। ठीक है, तो ये कभी नहीं चाहेगा कि apoptosis हो, अगर इसका ओवर एक्सप्रेशन हो जाए तो apoptosis कभी भी सेल्स का नहीं होगा। ठीक है, given these fact which one of the following diagram correctly represent a cell death pathway। ठीक है, तो ये फैक्ट्स तो आपको ऐसे ही दिए गए थे। ठीक है, अब आपका क्वेश्चन स्टार्ट होता है कि यहाँ पर कुछ डायग्राम दिए गए हैं सेल डेथ पाथवे का, आपको बताना है कौन सा पाथवे करेक्ट है। ठीक है, तो एकदम जो है जैसे मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था, ठीक है, सेम टू सेम आया है, एकदम कॉपी पेस्ट क्वेश्चन आया है, कॉपी पेस्ट आया है। अब देखो कितना ईजी है ये। यहाँ पर देखो, यहाँ पर है EGL1। EGL1 क्या करता था, SED9 को इनिबिट करता था, लेकिन यहाँ पर क्या दिखा रखा है, SED4 को एक्टिवेट करा रहा है, जो कि ये डायग्राम क्या है, बिल्कुल ही रॉन्ग है। नेक्स्ट EGL1 SED3 को एक्टिवेट कराता है, क्या हमने ऐसा पढ़ा था? नहीं, सीधे पहले ही गलत। SED4 inhibit कर रहा है EGL1 को, ऐसा भी नहीं है। EGL1 inhibit करता है किसको, SED9 को, बिल्कुल सही बात है। और SED9 किसको इनिबिट करता है, SED4 को इनिबिट करता है। SED4 activate करता है SED3 जो कि कैस्पेज है, only caspase in C elegans, और वो क्या कराता है, apoptosis करवाता है, ठीक है। तो ये जो पाथवे है this is the correct pathway, ठीक है। और ये पाथवे मैंने क्लास में भी करवाया है आपको, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पर ये SED9 है, SED9 inhibit करता है किसको, SED4 को। SED4 activate कराता है SED3 को, SED3 activate करता है किसको, apoptosis को। और यहाँ पर अगर EGL1 भी आ जाए तो, EGL1 भी आ जाए तो EGL1 क्या करेगा, SED9 को इनिबिट करेगा, ठीक है। तो apoptosis किस कंडीशन में apoptosis होगा, अगर आपसे पूछा जाए तो किस कंडीशन में apoptosis होगा, जब आपका EGL1 क्या होगा, एक्टिवेट होगा। जब EGL1 activate हो जाएगा तो EGL1 अगर एक्टिवेट हो गया तो SED9 inactive हो जाएगा, SED9 inactive हो जाएगा, इनएक्टिव, तो SED4 जो है, अब SED4 को इनिबिट करने वाला कोई नहीं होगा तो SED4 free हो जाएगा। फ्री का मतलब ये अब एक्टिवेट हो जाएगा, और ये एक्टिव होके किसको एक्टिवेट कराएगा, SED3 को एक्टिवेट कराएगा, और SED3 जो है तुरंत जो है वो apoptosis करवा देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका apoptosis होता है। ये मैं आपको क्लास में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है that is answer number 4, ठीक है। तो एकदम कॉपी पेस्ट आया है, एकदम डायग्राम जैसे मैंने आपको पढ़ाया है वैसे ही जो है सीधे सीधे पूछा गया है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओके, किसी को कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है, और ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में या कमेंट बॉक्स में आपका आंसर कर लूँगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है CSIR NET 2017 जून में पूछा गया है। Following are list of some protein. कुछ लिस्ट आपको प्रोटीन्स की दी गई है, जैसे BCL2, BCLXL, A1 और बैक्स, ठीक है। A1 हम लोगों ने नहीं पढ़ा, लेकिन BCL2, BCLXL और बैक्स हमने पढ़ा हुआ है। आपको बताना है क्या, which one of the protein is not anti apoptotic. इसमें से कौन सा ऐसा प्रोटीन है जो एंटी अपोप्टोटिक नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब हमें क्या ढूंढना है, जो कि नहीं है एंटी अपोप्टोटिक। इसमें कौन कौन से प्रोटीन है, अगर हम ध्यान से देखें तो BCL2 is an anti apoptotic gene, ठीक है। एंटी अपोप्टोटिक की कैटेगरी में हमने BCL2 पढ़ा था, BCLXL पढ़ा था, ठीक है। और इसमें एक और जीन आता है that is A1। A1 gene भी जो है वो क्या है, इसी कैटेगरी में है, ठीक है। मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था ये BCL2, BCLX, BCLXL, BCLXS, BCLW back, ये सारे क्या है, एंटी अपोप्टोटिक प्रोटीन है, ठीक है। ये क्लास में पढ़ाया था, यहाँ से भी क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो ठीक है, ओके, तो आपको बताना है कौन सा एंटी अपोप्टोटिक नहीं है। तो कौन सा नहीं है, बैक सब एंटी अपोप्टोटिक नहीं है, because it is an pro apoptotic, pro apoptotic, ये प्रो एपोप्टोटिक की कैटेगरी है, ठीक है। तो मैंने कैटेगराइज भी कराया था आपको क्लास में, these are anti apoptotic proteins, BCL2 ये सारे एंटी एपोप्टोटिक हैं जो कि इनिबिट करते हैं apoptosis को, और कुछ जो है प्रो एपोप्टोटिक प्रोटीन है जो प्रमोट करते हैं apoptosis को, जैसे Bax, Bak, Bok, Bid, Bad, Bim, Puma, Noxa, ठीक है। ये सारे आपको याद रखना है, कहीं से भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा that is D हमारा जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि सिर्फ बैक्स जो है वो क्या है, प्रो एपोप्टोटिक की कैटेगरी में आता है, ठीक है, प्रो एपोप्टोटिक। बाकी ये तीनों जो है वो एंटी एपोप्टोटिक की कैटेगरी में आता है। तो A1 को भी आप अपने नोट्स में लिख लेना कि A1 is also an anti apoptotic protein. और हमें नॉट बताना था तो कौन सा नहीं है, तो बैक्स नहीं है, back because Bax is an pro apoptotic protein. Okay, आई बात समझ में? चलो, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा that is first. Next question पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन भी 2017 जून में पूछा गया है, पार्ट सी का क्वेश्चन है, यानी 4 मार्क्स का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, given below is a list of some proteins known to be associated with apoptosis, ठीक है। आपको कुछ लिस्ट दी गई है प्रोटीन की जो कि apoptosis से एसोसिएटेड है, their sub cellular localization but not in correct order, the possible role in apoptosis. इनका जो है रोल apoptosis में रोल भी बताया गया है और लोकलाइजेशन भी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, हमें choose the right combination which matches the protein with their correct localization and role of in apoptosis. तो हमें करेक्ट मैच बताना है। अब ये क्वेश्चन इतना ईजी है ना गाइज, बहुत ईजी है। अगर आप ऐसे देखोगे तो आपको टफ लगेगा, लेकिन ये बहुत ईजी है। अब देखो कैस्पेज, सबसे पहले मैं आपको कहानी बताती हूँ आपको सॉल्व कैसे करना है एग्जाम में। प्रोटीन जो है वो कैस्पेज है, इफेक्टर कैस्पेज। अब कैस्पेज नाम आया तो कैस्पेज हमेशा क्या करते हैं, apoptosis का बढ़ावा करते हैं, प्रमोट करते हैं apoptosis को। यानी आपको पता ही हम लोगों ने कितने सारे कैस्पेजेस पढ़े हैं जो कि apoptosis करवाता है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, प्रोटीएजेस है जिनका प्रोटीन को डिग्रेड करने का काम होता है। तो इफेक्टर कैस्पेज हमेशा क्या करेगा, प्रमोट करेगा apoptosis को, ठीक है। तो ये तो हमेशा इसका रोल प्रमोट होगा। नेक्स्ट APAF1, APAF1 क्या करता है, ये कैस्पेजेस को एक्टिवेट कराता है। अगर ये कैस्पेज को एक्टिवेट कराए तो ये भी क्या करेगा, प्रमोट करेगा हमेशा apoptosis को। याद है ना आपको, APAF1 क्या कराता है, प्रमोट, कैस्पेज को एक्टिवेट कराता था, राइट, कैस्पेज 9 को एक्टिवेट करवाता था, ठीक है। In case of intrinsic pathway, intrinsic pathway में हमने पढ़ा था, तो ये क्या कराता है, प्रमोट करता है apoptosis को, तो ये बात भी सही है, ठीक है, ये भी प्रमोट कराएगा। नेक्स्ट है बैक्स। बैक्स जो प्रोटीन है जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के मेम्ब्रेन में, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया इसकी मेम्ब्रेन में क्या बनाते हैं, चैनल बनाते हैं, जिस चैनल से जो है वो साइटोक्रोम सी जो है वो बाहर आ जाता है। साइटोक्रोम सी बाहर आता है जब भी साइटोसोल में तो apoptosis होता है, यानी ये भी क्या करा रहा है, प्रमोट करा रहा है apoptosis को। यानी अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आपने ध्यान से पढ़ा है क्लास में, तो देखोगे आपकी तीनों चीज़, चाहे इफेक्ट, तीनों प्रोटीन, चाहे इफेक्टर कैस्पेजेस हो, APAF1 हो या बैक्स हो, तीनों के तीनों प्रमोट कर रहे हैं।
यानी कि तीनों का तीनों का रोल जो है वो क्या आना चाहिए, ऑप्शन मतलब फर्स्ट में आना चाहिए, यानी सेकंड तो किसी का होगा ही नहीं, यानी ये इनिबिशन वाला रोल तो किसी का होगा ही नहीं कि कोई रोल इनिबिट कर रहा है, ठीक है। तो जब तीनों का प्रमोशन होगा तो किसी में भी, ये देखो इसमें सेकंड आ रहा है, इसमें भी सेकंड आ रहा है, इस ऑप्शन में सेकंड आ रहा है, इस ऑप्शन में सेकंड आ रहा है, तो सब इन सब में सेकंड आ रहा है, यानी ये तीनों ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो गए, क्योंकि ये तीनों के तीनों प्रोटीन क्या कर रहे हैं, apoptosis को प्रमोट कर रहे हैं, ना कि इनिबिट। तो ये तीनों के तीनों तो वैसे ही गलत हो जाएंगे। तो आपका बचा सिर्फ ऑप्शन 4, जिसमें कि फर्स्ट, फर्स्ट और फर्स्ट, ठीक है। तो पूरा अगर आपको लोकलाइजेशन नहीं भी पता तो भी आप इजीली आंसर तक पहुंच सकते थे by knowing the real role of this protein in apoptosis, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन करना है, ठीक है। क्वेश्चन से घबराना नहीं है। क्वेश्चन जो दिखते हैं बहुत खतरनाक, वो एक्चुअल में बहुत ईजी होते हैं और एक सेकंड में 10 मतलब एक मिनट में जो है वो सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट हम लोग अब इनको अच्छे से देख लेते हैं। जो इफेक्टर कैस्पेजेस होते हैं ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, ये साइटोसोल के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इनका रोल तो आपको पता ही है, apoptosis को प्रमोट करना। नेक्स्ट है APAF1, तो ये साइटोसोल में प्रेजेंट होते हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, साइटोसोल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और साइटोसोल में जहाँ पे इस कौन साइटोक्रोम सीन पे बाइंड करके प्रमोट करता है apoptosis को। नेक्स्ट है बैक्स। बैक्स कहाँ होते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में होते हैं, ठीक है। तो साइटोसोल ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होते हैं ये, ठीक है। चलो, तो ये थी कहानी। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा that is answer 4, ठीक है। तो ये आपको कहाँ से पूछा गया है एक्चुअल में, इंट्रिंसिक पाथवे से, इंट्रिंसिक पाथवे से, ठीक है। तो ये भी मैं करवा चुकी हूँ, ठीक है। प्लेलिस्ट का लिंक मैं दे दूँगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, देख लेना वहाँ पे, ठीक है। ओके, तो I hope आप लोगों को सबको क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है CSIR NET 2016 दिसंबर में, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है, ये भी पार्ट सी का क्वेश्चन है, यानी 4 मार्क्स का क्वेश्चन है। Apoptosis during early development is essential for proper formation of different structure. In C. elegans, apoptosis is accentuated by SET3, SET4 genes, which in turn are negatively regulated by SET9. We already know this about. And eventually EGL1. When compared to mammals, functionally similar homologous have been identified. Accordingly, which one of the following statement is not correct? तो आपको जो है इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर बतानी है, ठीक है। तो जस्ट आपको इस क्वेश्चन के थ्रू क्या पूछा गया है, रिजेम्बलेंस। मैंने आपको बताया था कि इवोल्यूशनरी कंजर्व्ड पाथवे होता है किसमें, सी एलिगेन और मैमल्स में। That's why हम लोग जो है apoptosis सी एलिगेन में भी पढ़ते हैं, क्योंकि वहीं से जो है इवोल्यूशन के थ्रू हमारे अंदर apoptosis का पाथवे आया है। तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि कौन कौन से सिमिलर प्रोटीन्स होते हैं, मैंने डायग्राम के थ्रू आपको यहाँ पे बताया था। ये डायग्राम है। EGL1 जो निमेटोड्स यानी सी एलिगेंस में जो होता है EGL1, वो हमारे BH3 only के अंदर के जो प्रोटीन होते हैं मैमल्स के उससे सिमिलर होते हैं, जैसे बिड, बिम, नॉक्सा, प्यूमा, इन सब से सिमिलर होते हैं। ऐसे ही जो सेट 9 होता है, सेट 9 हमारे अंदर जो निमेटोड के अंदर है वो हमारे अंदर क्या होता है, BCL2 हम उसे बोलते हैं। नेक्स्ट आता है सेट 4। सेट 4 जो है हम तो निमेटोड्स में हम बोलते हैं, लेकिन हमारे अंदर हम उसे क्या बोलते हैं, APAF1 बोलते हैं। नेक्स्ट आता है SET3। SET3 is the only caspase that present in nematodes और C. elegans। तो सेट 3 का हमारा अंदर क्या होता है रिजेम्बलेंस, कैस्पेज 9 और कैस्पेज 3 7 कुछ भी हो सकता है, राइट। तो ये सारी रिजेम्बलेंस हैं, तो अब आप इजीली कर सकते हो, ये मैंने क्लास में कराया है। सेट 4 is reassemble, किसके साथ रीअसेंबल है, APAF1, बिल्कुल सही बात है। सेट 4 जो है किसके सिमिलर है, APAF1 के साथ में, बिल्कुल सही बात है। सेट 9 रिजेंबल करता है BCL-XL, ठीक है, BCL-XL हो या BCL protein, जो भी एंटी अपोप्टोटिक प्रोटीन है उनके साथ में रिजेंबल करता है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी anti apoptotic protein. Set 9 जो है वो BCL2 या BCL-XL किसी के साथ में भी सिमिलर हो सकता है, जो भी एंटी अपोप्टोटिक प्रोटीन होगा। नेक्स्ट है SET3। SET3 is the only caspase, ठीक है, तो SET3 is the only caspase that present in the, जो किस में प्रेजेंट होता है आपका निमेटोड्स में। तो निमेटोड्स में सिर्फ सेट 3 कैस्पेज है, तो ये कैस्पेज 3 के साथ में, कैस्पेज 3 या कैस्पेज 9 के साथ में जो है वो रिजेंबल करता है, क्योंकि हमारे पास तो बहुत सारे कैस्पेज होते हैं, लेकिन बेचारे सी एलिगेन के पास में सिर्फ सेट 3 नाम का कैस्पेज होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सेट 4। सेट 4 जो है वो रिजेंबल करता है बोला किससे, कैस्पेज 9 से। No, SET 4 is not a caspase, it is not a caspase. SET 4 किसके साथ में रिजेंबल करता है, APAF1 के साथ में, ठीक है, जो कि मैं ऑलरेडी आपको यहाँ पे बता चुकी हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि ये देखो आप अपोजिट स्टेटमेंट था, और अगर आपको ये भी पता होता कि जो आपका निमेटोड है उसमें सिर्फ एक ही कैस्पेज प्रेजेंट होता है, that is set 3, तो आप इजीली इसको कर सकते थे क्योंकि SET 4 is not an caspase, ठीक है। तो not correct जो है आपका फोर्थ वन जो है वो आ जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, जिस हिसाब से हमने पढ़ा है उस हिसाब से ईजिली जो है वो सॉल्व करने लायक क्वेश्चन हैं। ओके, चलो गाइस, तो नेक्स्ट चलते हैं फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, ये क्वेश्चन 2014 दिसंबर में पूछा गया था। क्वेश्चन क्या है, you have isolated a short chain polypeptide from a bacteria which upon administrating to animal cells in culture is demonstrated to get transported to mitochondria and to cause mitochondrial membrane disruption, ठीक है। तो आपने क्या किया, एक प्रोटीन जो है वो आइसोलेट किया बैक्टीरिया से, ठीक है, एक पॉलीपेप्टाइड चेन था जिसको कि हम क्या कहाँ यूज़ किया आपने, एनिमल कल्चर में यूज़ किया, एनिमल सेल्स में यूज़ किया, और ये प्रोटीन जो है एनिमल सेल्स में क्या करता था, माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन को डिसरप्ट कर देता था, यानी ब्रेक कर देता था। जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है आपका, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया को की मेम्ब्रेन को जो है वो क्या कर देता था, ब्रेक कर देता था।
This peptide is being considered for a therapeutic effector on cancer. इसको बोला गया कि ये कैंसर में बहुत इफेक्टिव है, ठीक है, and is to be tested for its anti cancerous properties in the following model of disease. और इसको टेस्ट किया गया क्योंकि ये कैंसर जो है वो कॉज नहीं होने दे रहा था, तो इसमें जो है इसने काफ़ी मदद करी, ठीक है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, देखो यहाँ पे इस तरीके से, अगर ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया मेम्ब्रेन है, ठीक है, this is your mitochondria, ठीक है, this is your cytosol, ठीक है, और यहाँ पर जो प्रोटीन जो बैक्टीरिया से आपने आइसोलेट किया है पॉलीपेप्टाइड, वो क्या कर दे रहा है, इस माइटोकॉन्ड्रिया मेम्ब्रेन को डिसरप्ट कर दे रहा है, ठीक है। इस प्रोटीन के पास क्या है, एंटी कैंसरस कैंसर प्रोटीन है ये, ठीक है, ओके, इतनी बात समझ में आई। अब कुछ टेस्ट जो है, कुछ मॉडल ऑफ डिजीज़ यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, कि डिजीज़ होने के लिए कौन कौन से मॉडल है यहाँ पे। तो सबसे पहला है आपका कैंसर विद APAF1 mutation. अगर कैंसर मतलब कैंसर हो सकता है अगर APAF1 में म्यूटेशन हो जाए तो, ठीक है। APAF1 कहाँ प्रेजेंट होता है, साइटोसोल में, तो APAF1 जो है वो साइटोसोल में प्रेजेंट होता है, ठीक है। Cancer when BAX gene are inactivated, cancer हो सकता है जब आपका बैक्स जीन इनएक्टिवेटेड होगा। ये किस केसेस में बोला गया है, ये सारी चीज़ें आपने कर ली उसके बाद, ठीक है। नेक्स्ट है cancer where BAX genes are inactivated. तो हमें क्या बताना है, which one of the following likely to provide best effect to induce apoptosis. तो कौन जो है वो apoptosis को इंड्यूस कराने का बेस्ट इफेक्ट होगा, ठीक है। तो देखो गाइस, अब आप हमने हमारा काम जो मेनली जो आपका बैक बैक्स का काम होता है वो क्या होता है, ठीक है। अगर हमें apoptosis कराना है एनिमल सेल में, तो बैक बैक्स का काम क्या होता है कि माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन में चैनल बनाना, जिस चैनल से साइटोक्रोम सी जो है वो साइटोसोल में आ जाए, यही काम होता है। लेकिन जो आपने बैक्टीरिया यूज़ किया है, इस बैक्टीरिया का जो पॉलीपेप्टाइड है ये ऑलरेडी माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन को डिसरप्ट कर दे रहा है। जब जो डिसरप्ट कर दे रहा है यानी ये किसकी तरह काम कर दे रहा है, ये किसका काम निपटा दे रहा है, बैक बैक्स का। जो बैक बैक्स का काम है वो तो ये ऑलरेडी कर दे रहा है, ठीक है। ये माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन को ही तोड़ दे रहा है, जिससे कि साइटोक्रोम सी जो है वो ईजिली साइटोसोल में आ जाए। अब आपका बैक बैक्स चाहे म्यूटेट हो, ठीक है, या कुछ भी हो उसके साथ में, बैक बैक्स कोई भी म्यूटेट हो तो भी आपका जो है वो सेल में apoptosis होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपका APAF1 mutate हो गया, ठीक है, अगर आपका APAF1 mutate हो गया तो आपका apoptosis नहीं होगा, क्योंकि APAF1 कहाँ है, साइटोसोल में है। साइटोक्रोम सी को किससे बाइंड करना होता है, साइटोक्रोम सी किसके साथ बाइंड करता है, APAF1 के साथ में, तभी जाके आपका कैस्पेज प्रोकैस्पेज एक्टिवेट होता है, प्रोकैस्पेज 9, और फिर वो कैस्पेज 3 को एक्टिवेट करता है, फिर आपका apoptosis होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो आपको क्या करना है, हमें बताना है कि apoptosis किस कंडीशन में इंड्यूस होगा। तो अगर कैंसर हो, अगर APF1 में म्यूटेशन हो गया तो apoptosis होगा, नो apoptosis, नो apoptosis नहीं होगा, ठीक है, काम ही नहीं करेगा तो कहाँ से apoptosis होगा। अगर बैकबैक्स में इनएक्टिवेट हो गए तो भी apoptosis होगा इस कंडीशन में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कंडीशन हमें दी गई है, क्योंकि हमने ऑलरेडी ट्रीट कर दिया है एनिमल सेल को किसके साथ में, उस बैक्टीरिया पॉलीपेप्टाइड के साथ में, तो इनका काम तो ख़त्म हो गया। अगर ये इनएक्टिवेट हो जाएंगे तो भी हमारा क्या होगा, apoptosis होगा, ठीक है, आई बात समझ में, ठीक है। तो इनके, क्योंकि इनका काम किसने कर दिया, इस पॉलीपेप्टाइड ने कर दिया जो आपने बैक्टीरिया से आइसोलेट किया था, ठीक है। तो इस तरीके के एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। तो अब हम किस कंडीशन में जो है वो इंड्यूस होगा apoptosis, तो बी और सी अगर कंडीशन होगी तो आपका apoptosis जो है वो इंड्यूस होगा, तो second will be the right answer, okay. लेकिन अगर ए वाला होगा तो इसमें आपका apoptosis नहीं होगा, ठीक है। चलो गाइस, तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया है, ठीक है। फिर भी अगर किसी को कोई डाउट होता है तो वो पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, नेक्स्ट है, यहाँ पर भी ये भी 4 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। Cell undergo apoptosis by two distinct and interconnected pathway, extrinsic and intrinsic. दोनों पाथवे मैं आपसे आपके साथ में डिटेल में डिस्कस कर चुकी हूँ। Extrinsic pathway is inactivated by cellular extracellular ligand binding to the cell surface death receptor. Whenever an apoptotic stimulation activate intrinsic pathway, the pro-apoptotic backbacks protein become activated and induce the release of cytochrome C from mitochondria, leading to caspase cascade activation resulting in apoptosis. ठीक है, ये बात भी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इन सेल ए, अब यहाँ से क्वेश्चन आपका स्टार्ट होता है। In cell A cytochrome C is induced by micro injection, ठीक है। आपने क्या किया, सेल ए लिया, सेल ए में आपने क्या किया, साइटोक्रोम सी को क्या इंजेक्ट कर दिया आपने, मतलब माइक्रो इंजेक्शन। सेल ए में आपने क्या कर दिया, इंजेक्शन के थ्रू साइटोक्रोम सी को इंजेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद सेल बी में आपने क्या किया, साइटोक्रोम सी को इंट्रोड्यूस कर दिया माइक्रो इंजेक्शन के साथ में, लेकिन आपने क्या किया, उसका बैक बैक्स को इनएक्टिवेट कर दिया, ठीक है। What will be the most appropriate apoptotic response by the both type of cell, तो दोनों टाइप ऑफ सेल्स में क्या अपोप्टोटिक रिस्पॉन्स होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को समझते हैं, इसको कैसे किया गया है। ओके, तो ये आपका सेल बी है और ये आपका सेल ए है, ठीक है, सेल ए, ठीक है। और यहाँ पर ये इसका माइटोकॉन्ड्रिया भी बना देते हैं, ये इसका क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया है। और ये सेल बी का माइटोकॉन्ड्रिया भी बना देते हैं, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, ठीक है, इन्होंने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, सेल ए में इन्होंने क्या किया, माइक्रो इंजेक्शन के थ्रू क्या कर दिया, इंजेक्शन के थ्रू साइटोक्रोम सी को डाल दिया, ठीक है, साइटोक्रोम सी को सेल में डाल दिया, ठीक है, इंजेक्शन के थ्रू, ठीक है। सेल ए के साथ ऐसा किया गया। सेल बी के साथ क्या किया गया, इसमें भी इंजेक्शन के थ्रू क्या कर दिया गया, साइटोक्रोम सी को सेल के अंदर डाल दिया गया, ठीक है, साइटोक्रोम सी को सेल के अंदर डाल दिया गया। इसमें भी दोनों में साइटोक्रोम सी को सेल के अंदर डाला, लेकिन सेल बी में इन्होंने एक और काम कर दिया, इन्होंने क्या कर दिया, बैक बैक्स को इनएक्टिव कर दिया, बैक बैक्स जो है यहाँ पर इनएक्टिव हो गए, ठीक है, इनएक्टिव कर दिया। बैक बैक्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन में, ठीक है। अब आपको बताना है कि किस में apoptosis होगा। अब आप एक बात देखो, मतलब apoptosis का लेवल किस में ज़्यादा होगा, ठीक है, किस में apoptosis होगा। तो बैक बैक्स का रोल क्या है, सबसे पहले तो आपको कंफ्यूज कराने के लिए बैक बैक्स को इनएक्टिव किया गया। एक्चुअली में दोनों में एक ही कहानी हो रही है। बैक बैक्स का काम क्या है, साइटोक्रोम सी जो कि माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होता है उसको चैनल के थ्रू जो है वो साइटोसोल में लाना, ठीक है, यही काम होता है बैक बैक्स का। लेकिन आप क्या कर रहे हो, इंजेक्शन के थ्रू ऑलरेडी आप साइटोक्रोम सी जो है वो साइटोसोल में डाल दे रहे हो। अगर साइटोक्रोम सी साइटोसोल में आ गया तो वो ऑटोमेटिकली किसको एक्टिवेट करा देगा, APAF1 को। APAF1 activate होगा तो कौन एक्टिवेट हो जाएगा, कैस्पेज 9 एक्टिवेट हो जाएगा। कैस्पेज 9 किसको एक्टिवेट कराएगा, कैस्पेज 3 को एक्टिवेट कराएगा, और कैस्पेज 3 क्या कर देगा, apoptosis करवा देगा, ठीक है। यहाँ पर भी ऐसे ही होगा, सेम सेम कहानी होगी। साइटोक्रोम सी ऑलरेडी साइटोसोल में है, APAF1 activate होगा। APAF1 किसको एक्टिवेट करेगा, कैस्पेज 9 को एक्टिवेट करेगा। कैस्पेज 9 किसको एक्टिवेट करेगा, कैस्पेज 3 को एक्टिवेट करेगा, और कैस्पेज 3 जो है वो फाइनली क्या कर देगा, apoptosis करवा देगा। यानी दोनों कंडीशन में सेम ही लेवल का apoptosis होगा, ठीक है। अब आप चाहे बैक बैक्स को दोनों में म्यूटेट करो या ना करो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप ऑलरेडी साइटोक्रोम सी को जो है वो साइटोसोल में ला चुके हो। आई बात समझ में? तो apoptosis तो क्या क्या होगा, दोनों में बराबर ही होगा। आई बात समझ में? तो अब ग्राफ के थ्रू बताना है, तो ग्राफ देखो, सेल ए में जो ये यहाँ पे ग्राफ में जो वाई एक्सिस है यहाँ पर दे रखा है परसेंट ऑफ apoptosis, ये सेल ए में और सेल बी में, तो दोनों में क्या होगा, बराबर ही परसेंट होगा apoptosis का, दोनों में लेवल ज़्यादा ही होगा, ठीक है। यहाँ पर लेवल दोनों में कम दे रखा है, that's why ये गलत होगा, क्योंकि साइटोक्रोम सी आपने साइटोसोल में डाल दिया है तो apoptosis तो होगा ही, ठीक है। नेक्स्ट सी में ए में ज़्यादा होगा बी में कम होगा, ये तो नहीं होगा, ए में कम होगा बी में ज़्यादा होगा, ये भी नहीं होगा। तो आपका जो है automatically first will be the right answer, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एक क्वेश्चन CSIR NET 2013 दिसंबर में पूछा गया है। The cell death pathway in C elegans can be schematically represented as. ठीक है, सेल डेथ पाथवे जो है वो आपको सी एलिगेन में बताया गया है। SED9 inhibit कर रहा है SED4 को, SED4 activate कर रहा है SED3 को। ठीक है, based on the above which of the following statement is true. इसको देख के आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है। सबसे पहला है loss of function in SED9। अगर SED9 में लॉस ऑफ फंक्शन हो जाए तो would lead to the survival of cell that normally die. तो सेल जो है वो सर्वाइव कर जाएगा जो कि नॉर्मली डाई, जो मर रहा होगा। ठीक है, अब देखो SED9 क्या कर रहा है, SED4 को इनिबिट कर रहा है, SED4 SED3 को एक्टिवेट कर रहा है, और SED3 क्या करता है, apoptosis करवाता है। ठीक है, ये बात तो सभी को क्लियर होगी, हम लोग काफ़ी टाइम पढ़ चुके हैं। अब ये SED4 हो चाहे SED3 हो, ये प्रमोट कर रहे हैं apoptosis को, और जबकि SED9 जो है वो इनिबिट कर रहा है apoptosis को। लेकिन अगर SED9 में लॉस ऑफ फंक्शन हो गया तो apoptosis तो होगा। फिर अगर यही ख़त्म हो गया, यही इतना वाला पोर्शन हट गया, तो ये सारे पोर्शन काम कर जाएंगे और ये सारे पोर्शन जो है क्या करा देंगे, apoptosis करा देंगे। लेकिन यहाँ पर क्या बोल रहा है कि इसके लॉस ऑफ फंक्शन से जो है loss of function of allele SED9 that would lead to survival of cell, तो सेल सर्वाइव कर जाएगा, जिसको नॉर्मली डाई करना चाहिए था वो सर्वाइव कर जाएगा। This is false, नहीं, वो क्या करेगा, मर जाएगा। ठीक है, apoptosis होगा यहाँ पे। नेक्स्ट है loss of function of allele SED9। अगर SED9 में लॉस ऑफ फंक्शन हो जाएगा तो would lead to excessive cell death. बिल्कुल सही बात है, फिर जो है क्या हो जाएगा, एक्सेसिव सेल डेथ हो जाएगी, क्योंकि ये पोर्शन ही जब नहीं रहेगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगा, ये इसको एक्टिवेट करेगा और ये फाइनली apoptosis करवा देगा। ठीक है, तो this statement is true. Next है gain of function. Gain of function in SED9, यानी SED9 जो है एक्स्ट्रा काम करने लग जाए तो lead to the excessive cell death. No, excessive cell death नहीं होगी, फिर सेल डेथ होगी ही नहीं। ठीक है, नेक्स्ट है नाइदर लॉस और gain of function in SED9 would make any change. No, this is also false. ठीक है, तो सारे फॉल्स है आपके, कौन सा करेक्ट है आपका सेकंड वन। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको म्यूटेशन केसेस पढ़ाए हुए हैं। ठीक है, SED9 का भी बताया हुआ है, अगर ये नेगेटिव रेगुलेटर होता है apoptosis, अगर ये इनएक्टिवेट हो गया तो फिर apoptosis होगा। ठीक है, और अगर ये ओवर एक्सप्रेस हो गया तो फिर नॉर्मल सेल कभी भी डाई नहीं होगी। ठीक है, तो ये सारे मैंने आपको क्लास में कराए हैं। ओके, तो आपका ऑप्शन जो है वो second will be the right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन 2012 जून में पूछा गया है। तो क्वेश्चन क्या है, SED9 gene appears to be a binary switch that regulate cell survival and apoptosis in nematodes. ठीक है, ये भी हम जानते हैं। Consider that SED9 protein can bind and inactive SED4, which one of the following lead to apoptosis. ठीक है, तो किसकी वजह से जो है वो apoptosis होगा। तो गाइज मैं आपको ऑलरेडी कितनी बार करा चुकी हूँ, सेड 9 जो है वो हमेशा क्या करता है, इनिबिट करता है सेड 4 को, सेड 4 एक्टिवेट कराता है सेड 3 को, और सेड 3 जो है वो क्या करता है, apoptosis करवाता है, ठीक है। ये बात सबके दिमाग में छप गई होगी क्योंकि यहीं से जो है मोस्ट ऑफ the PYQs जो है पूछे गए हैं, ठीक है, सी एलिगेन के apoptosis से। अब देखो किसकी वजह से apoptosis होगा, अगर सेड 9 एक्टिवेट हो गया, अगर ये एक्टिवेट हो गया तो ये इनिबिट हो जाएगा, दूसरा कलर, तो ये इनिबिट हो जाएगा, ये भी ये इनिबिट हो गया तो इसको एक्टिवेट कराना वाला कोई नहीं होगा, तो ये इनएक्टिव ही रहेगा, इनएक्टिव रहेगा तो नो apoptosis नहीं होगा, ठीक है। तो activation of SED 9 do not lead to apoptosis, this is wrong. Loss of function of SED 3, SED 3 में लॉस ऑफ फंक्शन हो जाए तो apoptosis होगा? नहीं होगा, क्योंकि SED 3 is a caspase. Caspase क्या कराते हैं, apoptosis करवा रहे हैं, यहाँ पे साइन दिख रहा है ना आपको, प्रमोट करा रहा है apoptosis को, एक्टिवेट करा रहा है, ठीक है। Loss of function in SED 9, बिल्कुल सही बात है। अगर ये इनएक्टिव हो जाए, ये भाई साहब इनएक्टिव हो जाए सेड 9, ठीक है, तो अब इसको इनएक्टिव करने वाला कोई नहीं रहेगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगा, ये एक्टिवेट हो जाएगा तो ये इसको सेट 3 को एक्टिवेट कर देगा, सेट 3 एक्टिवेट हो जाएगा तो apoptosis हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है loss of function in SED 4, SED 4 में भी अगर लॉस ऑफ फंक्शन हो जाए तो भी apoptosis नहीं होगा, ठीक है। तो हमें बताना था किस केस में apoptosis होगा, तो only the case when loss of function in SED 9 gene, ठीक है। तो I hope आप लोगों की बात समझ में आई होगी। ये यहाँ पर ये फिगर भी दिया हुआ है, ठीक है, ये मैंने आपको ऑलरेडी क्लास में भी कई बार करा चुकी हूँ, ठीक है। तो जिन्होंने अगर क्लास नहीं देखी है तो क्लास देख लेना, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर जो है वो थर्ड वन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये लास्ट क्वेश्चन है, ये 2012 दिसंबर में पूछा गया था, ठीक है। So in a particular type of cancer undergo apoptosis by both extrinsic and intrinsic pathway when treated with a chemotherapeutic agent X, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि एक कैंसर सेल है पर्टिकुलर टाइप का, जिसको कि अगर हम एक एजेंट एक्स है उससे जब हम ट्रीट करते हैं ना उस बेचारे कैंसर सेल को, तो उसमें दोनों पाथवे चल पड़ता है, extrinsic as well as intrinsic, ठीक है। जैसे मानो यहाँ पर बना के बता देती हूँ, इस तरीके का जो है वो एक सेल है, ठीक है, कैंसर सेल है, और इसमें जो है वो पाथवे चल पड़ता है, कैंसर सेल है, ठीक है। इस कैंसर सेल में जैसे ही आप क्या करते हो, इसको ट्रीटमेंट करते हो किससे, कौन सा एजेंट है ये, एजेंट एक्स, ठीक है। एजेंट एक्स से आप इसको जब ट्रीट करते हो, एजेंट एक्स से जब ट्रीट करते हो, तो एजेंट एक्स से जब ट्रीट करते हो तो ये क्या, इसमें दोनों पाथवे चल पड़ता है apoptosis का, इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक apoptosis pathway run. अब ये दोनों पाथवे रन करेगा तो इसका apoptosis हो जाएगा, यानी सेल डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो एजेंट एक्स क्या कर रहा है, सेल डेथ करा रहा है through both the pathway, intrinsic as well as extrinsic pathway, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया है जो कैस्पेज 8 और 9 है, ठीक है। कैस्पेज 8 कब एक्टिवेट होता है, मैंने आपको बताया है ड्यूरिंग the extrinsic pathway, और कैस्पेज 9 कब एक्टिवेट होता है ड्यूरिंग the intrinsic pathway. ये भी मैंने आपको लर्न करने के लिए बोला है, कई बार क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये भी हमें ऑलरेडी पता है। नाउ अब क्वेश्चन स्टार्ट होता है यहाँ से। अगर आपने if caspase 9 is silence, अगर कैस्पेज 9 को साइलेंट कर दिया in the cancer cell by shRNA transfection, आपने shRNA का ट्रांसफेक्शन किया जिससे कि बेचारा कैस्पेज 9 इनएक्टिव हो गया, कैस्पेज 9 इनएक्टिव हो गया तो what will be the best fit graph of apoptosis scenario in the cancer cell when treated with X agent, ठीक है। तो एक्स एजेंट के साथ जब ट्रीट करते हो तो क्या सिनेरियो होगा, ठीक है। तो ज़रा देखते हैं। देखो आपने क्या किया, दोनों जब एक्स एजेंट के साथ रन किया तो इंट्रिंसिक पाथवे और एक्सट्रिंसिक पाथवे दोनों चल पड़ा था, ठीक है। फिर आपने क्या किया, उसके बाद आपने क्या किया, वैसे ही दूसरा सेल लिया, यहाँ पे दूसरा सेल ले लेते हैं, आपने दूसरा सेल लिया यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से दूसरा सेल लिया और इसको भी आपने उसी से ट्रीट करा हुआ था, ठीक है, यानी सेम थेरेपिक रिएजेंट से ट्रीट किया हुआ था, एजेंट एक्स से आपने इसको ट्रीट किया था, ठीक है। और इसमें भी क्या हुआ था, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक पाथवे चल पड़ा था, ठीक है। लेकिन अब क्या हो गया, इंट्रिंसिक पाथवे में कैस्पेज, क्योंकि कैस्पेज 9 एक्टिवेट होता है और एक्सट्रिंसिक पाथवे में कैस्पेज 8 एक्टिवेट होता है, ठीक है। अब आपने क्या किया, सिनेरियो सेम था, ये भी कैंसर सेल है, ठीक है, सिनेरियो दोनों में सेम था, लेकिन आपने क्या किया, इसमें कैस्पेज 9 को इनएक्टिव कर दिया, यानी यहाँ पे ट्रांसफेक्शन कर दिया और कैस्पेज 9 को क्या कर दिया, इनएक्टिव कर दिया, ठीक है। इनएक्टिव कर दिया तो अब क्या होगा, इंट्रिंसिक पाथवे चलेगा नहीं चलेगा, कैस्पेज 9 इनएक्टिव हो गया तो इंट्रिंसिक पाथवे नहीं चलेगा, लेकिन एक्सट्रिंसिक पाथवे अभी भी चलेगा, यानी सेल डेथ तो अभी भी होगी, ठीक है, but not from intrinsic pathway. यहाँ पर दोनों चल रहे हैं, यहाँ पे इंट्रिंसिक भी चल रहा है, एक्सट्रिंसिक पाथवे दोनों चल रहा है, लेकिन जब आपने ट्रांसफेक्शन किया, ये ट्रांसफेक्शन के दौरान आपने क्या कर दिया, कैस्पेज 9 को इनएक्टिव कर दिया, ठीक है। तो अब इसमें हाफ पाथवे चल रहा है, यानी इंट्रिंसिक नहीं चल रहा है बट एक्सट्रिंसिक चल रहा है। तो अब ग्राफ के थ्रू आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर दे रखा है परसेंट ऑफ apoptosis, ठीक है, और ये है cell before transfection. Before transfection cell के अंदर फुल apoptosis होगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, दोनों इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक पाथवे चल रहे हैं। लेकिन जब आपने ट्रांसफेक्शन कर दिया, यानी shRNA से ट्रांसफेक्ट कर दिया और कैस्पेज 9 को साइलेंट कर दिया, यानी इनएक्टिव कर दिया, तो अब एक्सट्रिंसिक पाथवे नहीं इंट्रिंसिक पाथवे नहीं चलेगा, इंट्रिंसिक पाथवे नहीं चलेगा, तो अब apoptosis तो होगा लेकिन हाफ होगा, कि एक ही पाथवे चल रहा है, इतना पाथवे जो है वो रन नहीं करेगा। तो यही स्टेटमेंट जो है, यही ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, दोनों में बराबर apoptosis होगा, नहीं, इसमें पहले में कम दूसरे आफ्टर ट्रांसफेक्शन ज़्यादा होगा, नहीं, ये भी गलत होगा। पहले में बहुत ज़्यादा, दूसरे लास्ट वाले में होगा ही नहीं, नहीं होगा तो ज़रूर लेकिन हाफ होगा। कितना होगा? हाफ होगा, इतना कम नहीं होगा। apoptosis होगा दूसरे में भी आफ्टर ट्रांसफेक्शन, बट वो एक्सट्रिंसिक पाथवे के थ्रू होगा, ठीक है। तो आई बात समझ में? तो आपका करेक्ट ऑप्शन जो है वो फर्स्ट वन हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि डायग्राम के थ्रू आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे जो है आफ्टर ट्रांसफेक्शन क्या कंडीशन है, एक ही पाथवे चल रहा है, एक्सट्रिंसिक पाथवे। बिफोर ट्रांसफेक्शन, ये बिफोर ट्रांसफेक्शन है, बिफोर ट्रांसफेक्शन आपका दोनों पाथवे रन कर रहा है, intrinsic as well as extrinsic pathway, ठीक है। तो यहाँ पे सेल apoptosis का परसेंट हाई होगा, यहाँ पे apoptosis का परसेंट लो होगा। ओके गाइस, तो कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप लोग कोई भी टॉपिक चाहते हो मुझसे पढ़ना, ठीक है, तो आप लोग बता सकते हो, कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है। इसका PDF भी मैं आपको भेज दूंगी, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप में क्वेश्चन का, और थ्योरी का PDF तो मैं ऑलरेडी भेज चुकी हूँ, ठीक है गाइस। चलो, और बाकी अच्छे से पढ़ लेना। अगर किसी को अभी भी डाउट होता है, मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं सारे क्वेश्चन, अभी भी डाउट होता है तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है या टेलीग्राम चैनल में पूछ सकता है, ठीक है, तो मैं उसका आंसर दे दूँगी, ठीक है गाइस। चलो फिर गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।